अपनी विचार सक्ति को स्वस्थ और कारिशिल रखने के लिए प्रती दिन में लॉजिकली एक पजल सॉल करते हुए 501 पजल की सीरीज में हम आगे बढ़ रहे हैं तो चलिए देखते हैं आज की पजल आज की पजल में आपको दिया गया है एक फीगर चित्र आप देख रहे हैं बहुत सारे वर्ग दिखाई पड़ रहे हैं करना क्या है गिंती करनी है और बताना है इस चित्र में कितने स्क्वाइर से हैं मेरा निवेदन है वीडियो रोकें उत्तर अपने से ढूंढें क्योंकि इस तरह की बहुत सारी पजल हम पहले सॉल कर चुके हैं इस तरह की पजल को किस तरह सॉल करना बार बार डिसकस कर चुके हैं तो चलिए अब देखते हैं मैंने किस तरह से स्क्वाइर्स काउंटिंग की है इस तरह की puzzle solve करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते है एक basic dimension लेते हैं एक या दो basic dimensions लेते हैं basic dimensions को आधार मान करके हम गिंती करते हैं यहाँ पर हम basic dimension क्या लेंगे सबसे छोटा स्क्वाइर माल लेते हैं कि सबसे छोटा स्क्वाइर जो हम देख रहे हैं उसकी साइज है M साइड्स M into M M को आधार मान करके गिंती सुरू करें सबसे पहला स्क्वाइर M into M 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 5 plus 3 plus 1 25 मुझे बताने की ज़र्वत नहीं है ये ब्रेक अप मैंने कैसे लिखा आगे बढ़ते हैं 2M into 2M 2 plus 4 plus 4 plus 2 12 आगे बढ़े 3M into 3M 1 plus 3 plus 1 5 टोटल स्क्वाइर कितने हो गए हैं 42 I am sure आपका उत्तर और मेरा उत्तर एक होगा मेरा ये भी विश्वास है कि आपने गिंती करते समय प्रोसेस को फॉलो किया होगा जरूरी नहीं है मेरा प्रोसेस फॉलो करें अपना प्रोसेस बनाएं लेकिन कोई तो कोई सिस्टम कोई तो कोई मेथड आपका होना ही चाहिए इस तरह की सिस्टम फॉलो करेंगे तो एक और बात होगी यदि मैंने गलती की है तो मैं पिन पॉइंट कर सकोंगा मैंने किस पॉइंट पर गलती की यदि मुझे रीकाउंटिंग करनी है या मेरे उत्तर को क्रोस चेक करना है तो क्रोस चेकिंग बहुत आसान हो चाहिए इस तरह की puzzle solve करने से दो बाते होंगी पहली आपकी analytical thinking बढ़ेगी दुसरी, visual ability का भी विकास होगा indirectly तीसरी quality भी बढ़ेगी observe करने की quality और यह सारी निपुनताएं, यह सारी कुशलताएं एक दुसरे की पुरक है, एक दुसरे को support करती है एक दुसरे का आधार बनती है 501 puzzle की series में इसी तरह विवित कुशलताओं का विकास करते करते हम आगे बढ़ेंगे अगली puzzle में अवश्य मिलेंगे धनिवार, तैंक यू